महाभारत के महायोधाओं का पहले भी जन्म हो चुका था आईए देखे कि ये महायोधा पुर्व जन्म में क्या थे स्रीकृष्ण भगवान विश्णू के आठवे अपतार माने जाते हैं मुल रूप से याप माना जाता है कि स्रीकृष्ण पुर्व जन्मे नारायन थे अरजुन पुर्व जन्मे नारायन के जुर्वा भाई नर थे नर और नारायन ने दमबोद्रवा नामक अशुर कावद करने के लिए जन्म लिया था महाभारत के सबसे बुजूर्ग वेक्ति भीश्म पितामा अपने पुर्वच के स्राप के कारण दिर्ग जीवन जीने के लिए मजबूर थे कथा के अनुसार भिश्म पुर्व जन में एक वसू थे पत्नी की जिद में आकर इन्होंने रिसी वसिस्ट की गाय चुरा ली थी इसे क्रोधी थो करिसी ने इन्हें प्रीच्वी पर मनुष्री रूप में जन्म लेकर दिर्ग काल तक जीवीत रहकर कष्ट भोगने का स्राप दिया था अभिमन्यू के बारे में ऐसी कथा है कि वह पुर्व जन में भगवान स्री कृष्ण का सत्रू काल यवन था कर्ण ही पुर्व जन में दंभो द्रवा नामक असुर था कर्ण का वद करने के लिए ही भगवान स्री कृष्ण और अर्जुन को वापस पुर्व जन लेना पर रहा था ये कबर लोक माननेताओं पर आधारी थे इस कबर में सामिल सूचना और तथ्यों की सटिकता संपुर्णता के लिए हमारा चैनल उत्तरदाई नहीं है धन्यवद